सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस की अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, आज के समय में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसके पास कोई परेशानी या मुसीबत ना हो। वर्तमान समय में हर कोई इंसान अपने जीवन की परेशानियों को लेकर काफ़ी चिंतित रहता है। परेशानी आना स्वाभाविक है, परंतु इनका आना किसी को अच्छा नहीं लगता। ये सच है कि मुसीबतें हमारे पास बिना बुलाए चली आती है। कई बार इनके कारण हम उदास तो होते ही है और तनावग्रस्त भी हो जाते हैं। जहाँ समस्या है, वहीं तलाशने से उसका समाधान भी निकल ही आता है। जिन व्यक्तियों को जीवन में बार बार कोई न कोई समस्या या परेशानी आ रही है, ऐसे व्यक्तियों का निराश और हताश होना स्वाभाविक है। यदि आपके जीवन में भी मुसीबतें ज़रूरत से ज़्यादा आ रही है तो आज हम आपको कुछ ऐसे उपायों के बारे में जानकारी देने वाले हैं, जिनको आप अवश्य कीजिए। इन उपायों करने से आपके जीवन की समस्याओं में कमी अवश्य आएगी और आपको सफलता भी प्राप्त होगी। तो चलिए जानते हैं उन उपायों के बारे में। पहला उपाय, किसी भी महत्वपूर्ण कार्य पर जाते समय ध्यान रखें कि सदैव दायां पैर ही बाहर निकाले। दायां पैर बाहर निकालना अति शुभ माना जाता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आप जिस कार्य के लिए जा रहे हैं, वो कार्य बहुत शीघ्र ही सफल होता है और उसने आपको कामयाबी अवश्य प्राप्त होती है। दूसरा उपाय, अगर आप किसी शुभ कार्य के लिए घर से बाहर निकल रहे हैं तो थोड़ा सा गुड़ खाकर और पानी पीकर निकले। माना जाता है कि ऐसा करने से आपके कार्य में आने वाली बाधाएँ दूर हो जाएगी और आप जिस काम के लिए बाहर जा रहे हैं, उसमें आपको सफलता मिलेगी। तीसरा उपाय, अगर आप अपने भाग्य को प्रबल बनाना चाहते हैं तो घर से बाहर किसी भी कार्य पर जाने से पहले आप मीठा दही खाकर निकले। ये माना जाता है कि जब भी घर से बाहर किसी कार्य से जा रहे हो तो मीठा दही अवश्य खाना चाहिए। इससे कार्य में आ रही बाधाएँ समाप्त हो जाती है और भाग्य भी प्रबल बनता है। चौथा उपाय, अगर आप अपने कामकाज में आने वाली बाधाओं को दूर करना चाहते हैं तो इसके लिए रोजाना नियमित रूप से सुबह के समय स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करें।
गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करना कार्यों की बाधाओं को दूर करता है। इससे समस्याओं का समाधान तो जल्दी ही होता है, साथ ही काम भी सहजता से पूरा हो जाता है। इससे कामकाज में आने वाली बाधाएं दूर होती है और आप अपने कामकाज बेहतर ढंग से कर पाएंगे। पांचवा उपाय, शुभ काम के लिए घर से बाहर निकलने से पहले सिर्फ दो मिनट का समय निकालकर घर के मंदिर या भगवान की मूर्ति के सामने माथा टेकना चाहिए और जिस काम के लिए जा रहे हो उसमें सफलता पाने की प्रार्थना करनी चाहिए। ऐसा करने से कार्यों में बाधाएं नहीं आती और वो कार्य सफलतापूर्वक पूरा हो जाता है। छठा उपाय, हिंदू धर्म में पानी से भरे मटके को देखना शुभ माना जाता है। इसके शुभता को बरकरार रखने के लिए घर से बाहर एक सुराही या मटके में पानी भरकर रखना चाहिए और किसी शुभ कार्य के लिए जाने से पहले पानी से भरे उस मटके को देखते हुए घर से बाहर निकलना चाहिए। ऐसा करने से कार्यों में किसी भी तरह की रुकावट नहीं आती है। सातवां उपाय, अगर आप अपने घर परिवार में सुख शांति बनाए रखना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने घर में तुलसी का पौधा अवश्य लगाइए। परिवार में सुख शांति और बाधा रहित जीवन के लिए घर में श्यामा तुलसी का पौधा लगाना शुभ और अनुकूल माना जाता है। सायंकाल यानी कि शाम के समय तुलसी जी का पूजन शुद्ध घी का दीपक जलाकर करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपको अपने कामकाज में किस्मत का साथ मिले तो आप ये उपाय अवश्य करें। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें।